बिजली की महंगाई की दर बढ़ती ही जा रही है और इसका सीधा असर हमारे घरेलू बजट पर पड़ता है। हालांकि बिजली को कम करने के लिए हम लोग बहुत कुछ यूज़ करते हैं, जैसे कि नॉर्मल बल्ब की जगह हम लोगों ने CFL और LED इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। कोई भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस खरीदने से पहले हम उसकी BEE रेटिंग भी चेक करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी बिजली का बिल कम नहीं हो पाता। इस बिजली के खर्चे को कम करने का एक और तरीका है, उसे जानने के लिए आप मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष सिंह और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल को। क्या आप लोग भी बिजली के बिल से राहत पाना चाहते हैं? और अगर बिजली से कमाई भी होने लगे तो सोचे कैसा रहेगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सोलर एनर्जी सिस्टम के बारे में। solar पैनल के बारे में आप लोग जानते ही होंगे और शायद आप में से कई लोगों ने इसको लगवाने के बारे में सोचा भी होगा, लेकिन solar panel से रिलेटेड बहुत से सवाल हमारे दिमाग में घूमते रहते हैं, जैसे कि इसकी कीमत क्या होगी, क्या ये उतना फ़ायदेमंद रहेगा, इसको लगवाने का खर्च मैं कितने साल में पूरा कर पाऊंगा, क्या ये मेरे घर के सभी अप्लायंसेस का लोड उठा पाएगा। इसी तरह के सवालों के जवाब मैंने इस वीडियो में देने की कोशिश करी है, इसलिए solar panel को डिटेल में जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें।
solar panel क्या होते हैं? solar panel पैनल प्लेट्स होती हैं जिनको हम अपने घर की छत पर या खाली जगह पर रखते हैं। इन पैनल प्लेट्स में छोटे-छोटे सोलर सेल होते हैं जिनको फोटोवोल्टिक सेल भी कहा जाता है, और जब इन पर सनलाइट यानी कि सूरज की रोशनी पड़ती है तब इनसे बिजली बनती है। अब बात करते हैं solar panel कितने प्रकार के होते हैं। solar panel दो प्रकार के होते हैं, पहला है मोनोक्रिस्टलाइन और दूसरा है पॉलीक्रिस्टलाइन। इसमें मोनोक्रिस्टलाइन solar panel थोड़े महंगे होते हैं क्योंकि इनमें जो सेल लगे होते हैं वो ज़्यादा बिजली बनाते हैं। पॉलीक्रिस्टलाइन solar panel कम बिजली बनाते हैं तो इसलिए थोड़े सस्ते होते हैं। और इंडिया में जो सबसे ज़्यादा बिकते हैं वो है पॉलीक्रिस्टलाइन solar panel. अब बात करते हैं कि solar panel का इस्तेमाल कौन से लोग करते हैं। पहले ऐसे लोग जो एक ऐसे एरिया में रहते हैं जहां बिजली बिल्कुल नहीं आती या बहुत ज़्यादा पावर कट लगता है, तो उन्हें अपने घर के इलेक्ट्रिक अप्लायंस चलाने के लिए बिजली की ज़रूरत होती है, जो कि वो solar panel लगाकर प्रोड्यूस करते हैं। दूसरे वो लोग होते हैं जिनके घर में बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आता है या जहां पर बिजली बहुत ज़्यादा महंगी होती है, जैसे कि कई लोगों के घरों में बिजली की खपत बहुत ज़्यादा होने के कारण उनका बिल एक सस्ती स्लैब की जगह महंगी स्लैब में चला जाता है। अब बात करें बिजली के बिल की, तो बिजली के बिल में एक सस्ती स्लैब मिलती है। जैसे ही आप उस स्लैब के यूनिट्स को क्रॉस करते हैं तो बिजली की यूनिट महंगी हो जाती है। इस केस में solar panel आपके बिजली की खपत को कम करने में हेल्प करता है, जिससे बिजली का बिल कम हो जाता है।
अब बात करते हैं solar पैनल की कंपनीज़ के बारे में। तो हमारे घरों में जिन कंपनीज़ के इन्वर्टर लगे होते हैं, तकरीबन वो सारी कंपनियाँ solar panel निकालती हैं, जैसे कि सुकैम, ल्यूमिनस, माइक्रोटेक एटसेट्रा। इसके अलावा आप इंटरनेट पर भी दूसरी कंपनीज़ के ब्रांड भी चेक कर सकते हैं, जैसे कि विक्रम, टाटा और भी बहुत सी कंपनियाँ हैं। लेकिन ये बड़ी बड़ी कंपनियाँ मेगावाट और गीगावाट्स में प्रोजेक्ट लेती हैं। अगर आपको अपने घर के लिए solar panel लगवाना है तो मैक्सिमम से मैक्सिमम 10 किलोवाट तक का solar panel आप किसी भी कंपनी से लगवा सकते हैं। अब बात करते हैं कि solar panel खरीदते टाइम solar पैनल की टेस्टिंग कैसे करें। इस टेस्टिंग में आप चेक कर सकते हैं कि solar panel कितना करंट जनरेट कर रहा है। इसके लिए आप solar panel को सनलाइट में रखकर एक वायर के साथ कनेक्ट करके उसके आउटपुट को मल्टीमीटर में चेक कर सकते हैं। आप solar panel की बिल्ड क्वालिटी को भी चेक कर सकते हैं। जैसा कि solar panel 25 साल की वारंटी के साथ आते हैं, तो ऐसे केस में आप solar panel की फिटिंग को किसी भी लोकल स्टील या ऐसे स्ट्रक्चर पर खड़ा मत करिएगा जिसमें जंग लग जाए और वो दो या चार साल में ही टूट जाए, ख़राब हो जाए। इसके लिए एक मजबूत स्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है जिसको जीआई स्ट्रक्चर कहा जाता है या गैल्वेनाइज्ड आयरन भी बोला जाता है, जिसमें आयरन पर जिंक की कोटिंग होती है, जिससे लोहे पर जंग नहीं लगता और ये स्ट्रक्चर काफ़ी मजबूत रहता है। और solar panel के लिए जीआई स्ट्रक्चर ही बेस्ट चॉइस है। solar panel के स्ट्रक्चर को इंस्टॉल करते टाइम इसकी मजबूती को अच्छी तरह से चेक कर लें ताकि आंधी तूफान में solar panel पर असर ना पड़े। अब बात करते हैं solar panel की कॉस्ट की। तो मार्केट में हमारे पास बीस रुपये से लेकर साठ रुपये पर वॉट तक के कॉस्ट में solar panel अवेलेबल हैं और solar panel को इंस्टॉल करने का खर्चा आप इस टेबल में देख सकते हैं। अब बात करते हैं types of solar power systems की। मेनली इसकी तीन टाइप्स होती हैं, on grid, off grid and hybrid. अगर हम ऑन ग्रिड सिस्टम की बात करें तो ये वहाँ इस्तेमाल होता है जहाँ इलेक्ट्रिसिटी 24 घंटे रहती है। इस केस में बैटरी की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि इस एरिया में इलेक्ट्रिसिटी नहीं जाती। इन एरियाज़ में solar panel के लिए एक नेट मीटर लगवाना होता है जो कि इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की परमिशन से लगता है। इस सेटअप में आपका इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन उसी मीटर से होकर जाता है। इसके साथ साथ solar panel का कनेक्शन भी उसी मीटर से होकर जाता है। इस केस में solar panel आपके डे टाइम में घर के सभी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को चला देगा, लेकिन रात में solar panel काम नहीं करेगा। रात में इलेक्ट्रिसिटी आपके इलेक्ट्रिक बोर्ड के मेन कनेक्शन से ही लेनी पड़ेगी। अगर डे टाइम में solar panel ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है और आप इतनी बिजली यूज़ नहीं कर पाते, इस केस में जितनी भी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी बनेगी वो उस मीटर के थ्रू बिजली बोर्ड की लाइन में चली जाएगी और नेक्स्ट मंथ का बिल उतना ही कम होकर आएगा। अब बात करते हैं ऑफ ग्रिड सिस्टम की। तो इसके साथ बैटरी लगाई जाती है और ये उन एरिया के लिए डिज़ाइन किया गया है जहां पर ज़्यादा पावर कट लगता है या इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई अवेलेबल नहीं है। इस ऑफ ग्रिड सिस्टम में दिन के टाइम में solar panel के साथ जो बैटरी अटैच की गई हैं वो चार्ज हो जाती हैं, जिसके चार्ज होने के बाद आप घर के सारे अप्लायंसेस रात में भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
इस सिस्टम को लगाने के लिए आपको इलेक्ट्रिक बोर्ड की परमिशन की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि इसमें जो इलेक्ट्रिक बोर्ड का सर्किट है उसमें सोलर पैनल का कनेक्शन नहीं दिया जाता, क्योंकि सोलर पैनल का कनेक्शन बिल्कुल अलग से बैटरी के साथ कनेक्टेड होता है। अब बात करते हैं हाइब्रिड सिस्टम की। तो इसको आप सिंपल स्टेप में ऐसे समझ सकते हैं कि ये ऑफ ग्रिड और ऑन ग्रिड दोनों का कॉम्बिनेशन कर दिया गया है। इसमें आप सोलर एनर्जी भी यूज़ कर सकते हैं, इससे बैटरी भी चार्ज होगी और मेन इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के साथ भी इसका कनेक्शन जाएगा। अब बात करते हैं इसके बैकअप की। तो एक किलो वाट के सोलर पैनल के साथ आप दिन भर में 500 वाट के अप्लायंसेस चला सकते हैं और बाकी बचे हुए करंट से बैटरी चार्ज हो जाएंगी। और एक बार अगर बैटरी फुली चार्ज हो जाती है तो रात में आप दो पंखे और एक लाइट आराम से यूज़ कर सकते हैं। मतलब शाम छः बजे से अगली सुबह छः बजे तक दो पंखे और एक लाइट आपके इस बैटरी से चल जाएंगे। अब बात करते हैं कि आपको अपने घर में कितने किलो वाट का सिस्टम लगवाना चाहिए। तो ये डिपेंड करता है कि आपके घर में कितने इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज हैं और वो कितनी वाटेज के हैं। कई घरों में सिर्फ पंखे और लाइट इस्तेमाल किए जाते हैं और कई घरों में उससे ज़्यादा बड़े इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज यानी कि एसी, फ्रिज भी चलाए जाते हैं। तो आप एक क्लैंप मीटर से अपने घर के हर अप्लायंसेज की अलग-अलग वाटेज मेजर कर सकते हैं और उससे आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको कितने किलो वाट तक का सोलर पैनल लगवाना है। अगर बिजली के बिल की बात करें तो एक किलो वाट के सोलर पैनल लगवाने से आपके घर में तीन पंखे और तीन लाइट का जितना बिल आता है वो 85% तक कम हो जाता है और आपके एक किलो वाट के सेटअप का जो खर्चा है वो लगभग दो से तीन साल में कवर हो जाता है। अब अगर सोलर पैनल के बिजली बनाने की कैपेसिटी की बात करें तो जितनी ज़्यादा सनलाइट होगी उतनी ही ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी बनेगी। मतलब कि सुबह के टाइम पे देखा जाए तो इलेक्ट्रिसिटी कम बनेगी और जब उसको पूरी दोपहरी में देखा जाए तो सनलाइट पूरी तेज़ होती है और इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा बनती है और शाम होते होते फिर से इलेक्ट्रिसिटी बननी कम हो जाती है। सर्दियों में और बादल वाले मौसम में सोलर पैनल इलेक्ट्रिसिटी बहुत कम जनरेट करते हैं। मेंटेनेंस की बात करें तो सोलर पैनल का कोई मेंटेनेंस नहीं है। अगर सोलर पैनल पर कोई धूल मिट्टी जम जाती है तो उसको साफ़ कर दें। सोलर पैनल्स को आप घर में यूज़ होने वाली इन्वर्टर बैटरीज पर भी लगवा सकते हैं। अब बात करते हैं सब्सिडी की। तो ऑफ ग्रिड सिस्टम में कोई भी सब्सिडी नहीं मिलती। ऑन ग्रिड और हाइब्रिड में सब्सिडी अवेलेबल है।
मैं आशा करता हूं कि सोलर पैनल से रिलेटेड आपके सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मिल गए होंगे। अगर इसके अतिरिक्त भी आपके कोई सवाल या सुझाव हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें।